नमस्कार, मैं हूँ आदित्ति कुमार और आप देख रहे हैं नुक पोस्ट सुसान सिंग की मौत से जोड़े हर किरेदार संदे के घेरे में आते जा रहे हैं दोस्तों, जिस तरीके से सुसान सिंग राजपुत की मौत हुई है पूरा तेश कह रहा है कि आत्मत्या नहीं बलकि मडर है उनके परिवार वालों ने साथ तोर से आरोप लगाए हैं कि डॉक्टर ने एक संसनी खेद जानकारी पुलिस के सामने लीक कर दी है वो कौन से जानकारी है सुसान सिंग के बारे में जो आरोप लग रहे हैं कि डॉक्टर ने लिक की है और उनके किरेदारों पर ये भी आरोप लग रहे हैं कि लगातार सबूत को मिटाने की कोशिस हो रही है क्या सुसान सिंग राजपुत का मॡर हुआ है या फिर वाकई उन्होंने आत्म हत्या की है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए क्योंकि आपने इस पूरे मामले को देखा है जाना है समझा है आपको क्या लगता है क्या वाकई उनकी हत्या की गई है या फिर उन्होंने आत्म हत्या की है जिस तरीके से पूरा द दोस्तों मैं आपको बता दू कि सुसान सिंग के भनोई भी एक सीनियर पुलिस अधिकारी है जब उनकी नजर में ये मामला आया तो उन्होंने पहली नजर में ही कह दिया कि इनका मडर हुआ है और पूरे मामले की CBI जांच होनी चाहिए लेकिन आखिर सरकार कहां सोई है परस जिन्दगी को कैसे खतम कर सकता है किसी को भी भरोसा नहीं हो रहा है शायद आपको भी भरोसा नहीं हो रहा होगा मौत के बाद जिस तरीके से सबूत आते जा रहे हैं अगर आप उन सबूतों को देखेंगे तो कोई भी इंसान कह सकता है कि उन्होंने आत्मत्या नहीं की है उनका मडर हुआ है दोस्तों मैं आपसे कहना चाहूंगा कि क्या इस पूरे मामले की CBI जाच होनी चाहिए आप हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइए क्योंकि ये पूरा मामला संदिक्ध है देश सवाल खड़ा कर रहा है उनके परिवार वाले CBI जाच की भी मांग कर रही है अगर आप भी चाहते हैं सुसान सिंग राजपुत की इस पूरे मामले की जाच CBI के हाथ में जाए तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि इस मामले की CBI जाच होनी चाहिए क्योंकि हमारा सुसान पल भर में अपनी जिन्दगी खूद खत्म नहीं कर सकता हो सकता है कि उनको मारा गया हो उनका मडर क्या गया हो या फिर आत्महत्या के लिए उक्साया गया हो इस पूरे मामले की CBI चार्ज बहुत चरूरी है इस वीडियो को आप जादा से जादा सेर कीजिए दुनिया के हर इंसान तक ये वीडियो पोचना चाहिए क्योंकि तभी लोगों को ये पता चलेगा कि सुसान सिंग के मौत का राज क्या है उनकी हकीकत क्या है इस चैनल को आगे के अपडिट के लिए सब्सक्राइब भी कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए नमस्कार